जैन साथियों आपका अपने यूटीब चैनल में हाद एक स्वागत हैं अध्यापक साथियों आज हम मिसरंग कोर्स रंखला के अंतरगत कोर्स तीसरा अर्थात प्रात्में कच्छों में सच्छता और भासा सच्छल की अंत्यम प्रशनुत्री को हल करेंगे और जानेंगे कि इस प्रशनुत्री में कौन कॉन से प्रिशन पूचे गए हैं और उनके व weapons प्र द्याइपक साथ ही इस प्रशनुत्री को अलक कर ने से पहले आप विच्छेप पे जा कर इस को ठीक से पूरा कफर लें ये कॉरस आपको अधन अध्यापन प्रक्रीया में बहुत ही उप से प्राथ्मिक च्छों में सचर्था और भासा सिच्छल के पोस्ट टेस्ट अर्था अंतिम प्रश्णूत्री का पहला प्रेस्ट हैं आप यहां सिच्का द्वारा बनाई गई ब्लाक यूजना को देख सकते हैं इस यूजना को भेतर बनाने के लिए आप इसमें क्या बदला करना चाहेंगे लाक यूजना इस प्रिकौं से हैं पहले लौँफ है ऑला यह संबंद सिंखाना समय दिया है तीस मिनट दूसरा ब्लॉब विल्लाग है अच्छर जोडी कर सब्द बनाना सिंखाना समय दिया है 30 मिनट तीसरा लुब है नेज़ा लेकोडिंग से जुरी गति निया कराना समय दिया है तीस मिनट अध्यपक्साथ ही आफ degsu दीगे ज़ीन हैं पहला बेकलप हैं पुरत एक दिन अगर में अलाग अब हाधायाम से जुरी गतिप धिम्स कराई जा रही हैं यह सही यूजना है तीसरा है प्रतेग दिन निम नौर उच्छे दोनों इस्तर पर काम नहीं किया जा सकता इसलिए सही यूजना है चोथा है किसी प्रकार की बदलाव की आउसकता नहीं है अध्यापक साथ इसका सही उत्तर है आपसन पहला प्रते एक दिन हर बिलॉक में अलग अलग भासा याम से जुलिकत बिधियां कराई जानी चाहिए थी अगला प्रेश्ण है एक सिचका के अनुसार प्रात्मेत का च्छों में सुनने बोलने के कौसल का विकास करना उतना जरूरी नहीं है जितना लिखने पढ़ने का उनके इस विचार से आप सहमत हैं या नहीं पहला प्रेश्ण है सहमत क्योंकि सुनना बोलना बच्चे घर से सीखते हैं दूसरा प्रेश्ण है असहमत क्योंकि सुनना बोलना कौसल पढ़ने के कौसल से जरूरी है तीसरा उप्षन है सहमत क्योंकि सुनना बोलना बच्चे खुद सीख सकते हैं लेकिन पढ़ना लिखना नहीं चौथा उप्षन है सहमत क्योंकि सुनना बोलना और पढ़ना लिखना चारो कौसनों का विकास आपस में जोड़ा हुआ है अध्यपक 37 का सेयुत्तर है उप्सन चोथा असेह मत क्योंकि सुनना बोलना और पढ़ना लिखना चारो कॉसनों का विकास आपस में जोला हुआ है अगला प्रेश्ण है हमने कोर्स में सिछड़ से जोली सिध्धान्त देखे इनमें से सही सिध्धान्त को चुने पहला है मौकिक भासा को सच रता से जोल जाना जरूरी है दूसरा है बच्चों के लिए किसी लिखे समागरी का समाच से समझना सिर्फ माधमे का और उच माधमे कच्छाओं के लिए जरूरी है तीसो ऑप्चन है हर इस्तर पर संतुलेत और कारगर भासा सिछल पर जोर देना जरूरी नहीं है चौथा ऑप्चन है अच्छा सहत भासा सिछल के बैकल पे कंग होना चाहिए साथ इसका सही उत्तर है ऑप्चन पहला मौकिक भासा को साचर्था से जोड़ा जाना जरूरी है अगला प्रेश्ण है सुरुआती का च्छो में प्रभावी भासा सिछल के लिए निम्लिमे से किस आयाम पर काम किया जाना आवस्चेक नहीं है पहला आयाम है धोनी चेतना दूसरा है सब्दावली तीसरा है ब्याकरने का ज्यान चोथा है अर्थपूर्ण पठन और पांचमा है मौकिक भासा का बिकास अध्यापक साथ इसका सही उत्तर है आयाम 30 राख अर्थात ब्याकरने का ग्यान और हमारा सही उत्तर होगा ओप्शन 4 रथात 30 राख अगला प्रेशन है एक सिचका द्वारा कच्छ एक में बच्चों को वर्लमाला याद करा दी गई है लेकिन फिर भी उनकी कच्छा के बच्चे सरल सब नहीं पढ़ पा रहे हैं इसके क्या कारण हो सकते हैं पहला अप्शन है वर्लमाला रटना पढ़ने मदत नहीं करता दूसरा अप्षन है वर्लमाला याद करना अर्थ कूल नहीं है तीसरा option है decoding पर पर्याप्त ध्यान नहीं दिया गया चौथा option है उप्रुक्त सभी साथ इसका सही उत्तर है option चौथा उप्रुक्त सभी अगला question है प्रात्मिक कच्छाओं में भासा सिछण के लिए इसे ध्यानत फर्वाभी भावे महासा सिछण पर जोर देना से क्या तातपर है option पहला है कोसल और अर्थाधारिक पद्धितपर साथ-साथ काम करना option दूसरा है निमण और उचिस्तर के कोसलों पर साथ-साथ काम नहीं करना तीसरों अप्षिण है ध्वनी के समंध और ध्वनी चेतना पर साथ साथ काम कराना चौथा अप्षिण अलाग अलाग अर्थपूरे संद्र विदे कर पढ़ना सिखाना अध्यापक साथ इसका सही उत्तर है पहला कौसल और अर्थधाधारत पद्धित पर साथ साथ काम करना अगला प्रेश्ण है राधकाजी का च्छाएक में बच्चों को वरड़ समुही में प्रतेक वरड़ अर और मुखर सिख्चा चौथा ऑप्शन है आकासमेक और अंतर्न सिख्चन अध्यापक साथ इसका सही उत्तर है ऑप्शन तीसरा जोजना बद्ध और मुखर सिख्चा अगला प्रेश्ण है दिए गयों देशों में से काउन साथ देश प्रात्मिक कच्छों में भासा जाता को बच्चों के लिए प्रसांगिक बनाना दूसरा आप्शन है बहुभासी चमताओं का विकास करना तीसरा ऑप्शन है भासा की समवाज तो यह उप्यों की चमता का विकास करना चौथा अगला प्रेश्ण है सिख्च्छा कच्छा दो में जी आरार से ध्धान्त का या प्रिक्रियां का उप्योग करना चाहिए अध्यापक साथ ही आपको इस पृष्ण के उत्तर में जो विकल्प दिये गये हैं इनको करके सही करह करना है तो सबसे यूज़े हम ऊपर रखेंगे मुखर पार्थन को इसके बाद से पार्थन को इसके बात मार्ग दर्शन के साथ पठन को और अन्ते मं रखेंगे शौतबत पठन को 37 प्रकार से आपको इस प्रेश्ण के उत्तर में इन विकल्पों को इस क्रम में विवस्थ कर देना है और नेक्स्ट पर क्लिक करना है अगला प्रेश्ण है सुरेश जी का चैक के लिए भासा सिच्छल की साल भर की योजना बनाने चाहते हैं आप उन्हें इन में से सबसे पहले क्यास निश्चित करनी की सलाह देंगे पहला ऑप्शन है कच्छाइक के सीखने के लिए प्रतफल पर हैं दूसरा ऑप्शन है कच्छाइक के लिए भासा सिच्छल की मुखायाम और उन्हें जूड़ी मुख्छमताओं का चैन करें तीसरा उप्षन है कच्छाइक के लिए सही गद्विधियां चांटें चौता उप्षन इन में से कोई नहीं साथ इसका सही उत्तर है उप्षन दूसरा कच्छाइक के लिए भासा सिच्छन की मुख खायाम और उनसे जुड़ी मुख्षमताओं का चैन करें अध्यापक साथ इस प्रकार से इस प्रशन उत्तरी में हमने दस में से सभी 200 प्रशन के उत्तर दिये हैं इसके बाद आपको सम्मेट बटन पर क्लिक करना है जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने आपके द्वारे सही के इगद्विधियों की संक्या आ नन्यवाद